कोटा एसीबी ने एक बड़ी कारवई करते हुए बुंदी के लाखेरी में तैनात पुलिस उपधिक्षक ओम प्रिकाश चंदोलिया को 24,000 रुपे के रिश्वते ते ट्रैप किया है टीम ने ये कारवई पुलिस अधिकारी के आवास पर की है रिश्वत खोर पुलिस उपधिक्षक के घर से लाख रुपे की शिराप की बोतले भी बिली है एसीबी के एसीबी ठाको चंदरशिल ने बताया कि पुलिस उपधिक्षक ओम प्रकाश चंदोलिया बुंदी जिले के लाखेरी में तैनात है परिवादी जोगिंदर सिंग्ग ने ऐसीबी को शिकायत दी थी इसमें बताया गया था कि उसकी शराप की दुकान का संचालन करने के लिए ओम प्रकाश चंदोलिया ने 30,000 रुपे की रिश्वत कीमा की साथ ही जब परिवादी रुपे देने से मना कर दिया तो उसके जूटे केस में फसाने की धंकी दी शिकायत के बाद पुलिस ने सत्यापन किया जिसमें सामने आया कि पुलिस उपदिक्षक पहले 6,000 रुपे ले चुका है वहीं आपका रिभाग ने भी मामले में आरोपी से पुस्ताज करते में जाच शुरू कर दी है